स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर और आज हम बात करने वाले हैं order of draw blood phlebotomy मतलब ब्लड को जब हम कलेक्ट करते हैं उसके बाद बहुत सारे वाइल हमारे पास रहते हैं जिसमें हमें अलग अलग टेस्ट परफॉर्म करने होते हैं, तो उसको किस सीक्वेंस में ब्लड कलेक्शन करना चाहिए, ब्लड उसमें ट्रांसफ़र करना चाहिए, जो हम निडल या सिरिंज के द्वारा हम ब्लड लेते हैं उसको हम किस order में हमें ट्यूब में ट्रांसफ़र करना है ब्लड को, तो उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो कंप्लीट देखेंगे तो बेहतर आपको <laughs> समझ में आएगा। और पहले ही मैं ऑलरेडी इस टॉपिक पर वीडियो बना चुका हूँ कि ब्लड कलेक्शन कैसे करते हैं और order ऑफ ड्रॉ के ऊपर भी बात की है, लेकिन डिटेल में एक्सप्लेन नहीं किया है, तो इसमें मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो order ऑफ ड्रॉ क्यों ज़रूरी है, ठीक है, मतलब ब्लड कलेक्शन हमने कर लिया तो ऐसा ज़रूरी क्यों है कि हम अलग अलग ट्यूब में जब हम ब्लड ट्रांसफ़र करते हैं तो किसी भी ट्यूब में हम पहले ले सकते हैं, लेकिन ऐसा हम नहीं करते हैं, उसके पीछे रीज़न है। और इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाया था ब्लड कलेक्शन का वैक्यूटेनर वाला, उसमें मैं कलेक्ट करके दिखाया था ब्लड, उसमें order ऑफ ड्रॉ आपको नहीं बताया था, वो इसलिए क्यों, क्योंकि केवल और केवल उसमें मेरे को ब्लड कलेक्शन का प्रोसीजर बताना था, ठीक है, इसलिए मैंने उसको अवॉइड कर दिया था। <clears throat> लेकिन ये टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। तो यहाँ पर जैसे कि इंट्रोडक्शन में लिखा हुआ है, to avoid cross contamination blood must be drawn and collected in tube in a specific order, this is known as order of draw. इसके ऊपर सवाल भी आते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए। और ये प्रैक्टिकली है तो प्रैक्टिकली जब आप करते हैं तो इसके बारे में पता भी होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो क्रॉस कंटामिनेशन होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अब अलग अलग ट्यूब हैं, अलग अलग वायल आपके पास होते हैं, जैसे कि मैंने फर्स्ट पिक्चर में आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ये जो है अलग अलग कलर के ट्यूब आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो इनमें एंटीकोगुलेंट्स भी अलग अलग होते हैं, कुछ में एंटीकोगुलेंट्स नहीं होता है। तो ये सारे ट्यूब्स में हम एक स्पेसिफिक टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए अलग अलग ट्यूब का इस्तेमाल करते हैं, समझ में आ रहा है। तो इसलिए आपको इनमें जब हम ब्लड कलेक्ट करते हैं और इनमें ब्लड ट्रांसफ़र करते हैं तो हमें इस बात का ध्यान देना है कि जो एंटीकोगुलेंट इनके अंदर है, इनके अंदर सभी ट्यूब्स के अंदर एंटीकोगुलेंट्स है, तो अगर जब हम जो वैक्यूटेनर वाला मैंने आपको बताया था, चाहे निडल से आप इसके अंदर डालेंगे वैक्यूटेनर जाएगा, तो इसका एंटीकोगुलेंट्स अगर उसमें कंटामिनेशन हो गया, अब दूसरे में आप डालेंगे तो उसके टेस्ट रिजल्ट में या रिपोर्टिंग में भी वो वेरिएशन देखने को मिल सकता है, समझ में आ रहा है। इसलिए जो है ये आ, बनाया गया है order ऑफ ड्रॉ, ताकि इसमें कोई भी कंटामिनेशन के चांसेस। अब ये ब्लड कल्चर को सबसे पहले रखा जाता है ताकि कोई भी कंटामिनेशन इसमें ना हो, नहीं तो इसका रिपोर्ट गलत हो जाएगा, समझ में आ रहा है। स्ट्राइल है, ब्लड कल्चर वाला जो आ, मामला होता है वो स्ट्राइल वाला होता है, ठीक है।
तो जैसे कि यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, ये मैंने आपको ट्यूब बताया है, बाकी डिटेल में आपको बताऊंगा। Blood culture, coagulation tube, serum tube without clot और विथ क्लॉट एक्टिवेटर, उसके बाद हेपेरिन ट्यूब, फिर EDTA, फिर ऑक्सिलेट या फ्लोराइड ट्यूब। तो इस तरीके से सीक्वेंसेस हैं और मैं अलग अलग स्लाइड में आपको समझा देता हूँ। तो ब्लड कल्चर सबसे पहले इस तरीके से जो ये ट्यूब रहते हैं, ठीक है, तो इसमें ब्लड कल्चर के लिए हम या वाइल इसको बोल सकते हैं, उसमें सबसे पहले आपको जो भी आप ब्लड कलेक्ट करते हैं वो इसमें सबसे पहले आपको ट्रांसफ़र करना है किसमें, ब्लड कल्चर के ट्यूब में, और सात से आठ बार इसको क्या कर लेना है, आपको मिक्स कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपका आता है कोगुलेशन ट्यूब या साइट्रेट वाइल। इसके ऊपर भी ये स्पेसिफिक टेस्ट जो आपका कोगुलेशन स्टडी के लिए किया जाता है साइट्रेट वाइल में, तो ये इसमें साइट्रेट ट्यूब में लेने के बाद आपको तीन से चार बार मिक्स करना है। समझ में आ रहा है, पी टी I N R वगैरह, डी डाइमर, फिब्रिनोजन, ये सारे टेस्ट कोगुलेशन स्टडी जितने होते हैं सब ये साइट्रेट वाइल के द्वारा किया जाता है। सिंपल। अब इसके बाद आप आएंगे तो इसमें serum tube without clot activator और उसके बाद क्लॉट एक्टिवेटर वाले जो जेल इसमें मिले हुए रहते हैं, तो उन ट्यूब में आपको इसके बाद कलेक्शन करना है, ठीक है। <clears throat> तो blood clot and the serum is separated by centrifugation. तो इसमें सेंट्रीफ्यूगेशन करके आप सीरम सेपरेट करते हैं, जैसे कि लाल ट्यूब अधिकतर आप इस्तेमाल करते हैं, ये वाला भी आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, आप इसको जैसे आप सैंपल कलेक्ट करके इसमें ट्रांसफ़र करेंगे तो हीमोलाइज ना हो उस बात का आपको ध्यान रखना है। किसी भी सैंपल में जब आप ट्रांसफ़र करते हैं तो एक से दो बार आप मिक्स कर सकते हैं, नहीं मिक्स कर सकते हैं, वैसे ज़रूरी भी नहीं है, ठीक है। बाकी उसके बाद जो आपका क्लॉट एक्टिवेटर वाला है, ठीक है, तो उसको भी आपको सैंपल जब ट्रांसफ़र करते हैं तो इस बात का ध्यान रखना है, ये आपका साइट्रेट वाइल जो आपका है उसको लेने के बाद आपको इसमें ट्रांसफ़र करना है जिसमें आपको सीरम चाहिए। उसके बाद हम आ जाते हैं हेपेरिन में। तो हेपेरिन वाला जो ये ट्यूब है, ठीक है, तो ये ग्रीन कलर का टॉप आपको देखने को मिल रहा होगा, हेपेरिन ट्यूब, ठीक। तो सोडियम हेपेरिन और लिथियम हेपेरिन, इसको जब आप ट्रांसफ़र करेंगे ब्लड तो सात से आठ बार इसको आपको क्या करना है, मिक्स कर लेना है। और उसके बाद इसका यूज लिथियम लेवल और सोडियम हेपेरिन, ये सब यूजेस में हम पहले भी बात कर चुके हैं, इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। अमोनिया लेवल, इलेक्ट्रोलाइट्स, ये सारे ब्लड गैसेस वगैरह, तो उसको टेस्ट परफॉर्म करने के लिए आप कौन सा हेपेरिन ट्यूब का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। जब ये हो जाए कलेक्शन, उसके बाद हमारा जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाला ट्यूब आता है वो EDTA tubes होता है। इसको ब्लड ट्रांसफ़र जब आप करेंगे इसमें तो आपको आठ से दस बार आपको मिक्स करना है और आराम से मिक्स करेंगे। कभी भी कई लोगों को मिक्स करने का प्रोसीजर पता नहीं होता है और बहुत तेज़ी से इसको मिक्स करते हैं, जिसके कारण क्या है, हीमोलाइसिस, आरबीसी रप्चर्ड होने के चांसेस रहते हैं और आपका रिपोर्ट में वेरिएशन देखने को मिल जाता है। इसलिए मिक्स करने का भी एक प्रॉपर तरीका होता है, समझ में आ रहा है। अप एंड डाउन आराम से बिल्कुल ट्यूब को करना है ताकि अच्छे से ब्लड मिक्स हो जाए और एंटीकोगुलेंट भी इसके अंदर क्या है रहता है वो ब्लड के साथ मिक्स हो जाए, ताकि जो भी एंटीकोगुलेंट का फंक्शन होता है वो प्रॉपर होना चाहिए। क्लियर। तो HEMATOLOGY के ज़्यादातर टेस्ट जो हैं वो आप EDTA vial के द्वारा परफॉर्म करते हैं।
सिंपल। उसके बाद आता है हमारा लास्ट ऑक्सीलेट या फ्लोराइड ट्यूब। तो ये तो सबको पता है, ठीक है। फ्लोराइड जो ट्यूब होता है वो ग्लूकोज लेवल को चेक करने के लिए किया जाता है, समझ में आ रहा है। तो ये ग्लाइकोलाइसिस के प्रोसेस को क्या करता है, प्रिवेंट करने का काम करता है फ्लोराइड। तो इसलिए हम इस ट्यूब का इस्तेमाल करते हैं ताकि ग्लूकोज का लेवल जो है रिड्यूस ना हो। बाकी आफ्टर कलेक्शन जब आप आ, बाकी ट्यूबों में रखेंगे तो ग्लूकोज का लेवल क्या हो जाएगा, धीरे धीरे डाउन होते जाता है। तो आपका रिपोर्ट परफॉर्म जब आप करेंगे तो सही एग्जैक्ट रिपोर्ट आपको नहीं मिलेगा। इसलिए वो ग्लूकोज के लेवल को गिरने से रोकने के लिए हम किसका, फ्लोराइड वायल का इस्तेमाल करते हैं, समझ में आ रहा है। तो लास्ट में आपका ये फ्लोराइड वायल आएगा। तो इस तरीके से हम ब्लड कलेक्शन का पूरा सीक्वेंस होता है ताकि आपको पता होना चाहिए और आपके रिपोर्ट में कोई वेरिएशन ना हो और अच्छे से आपकी रिपोर्टिंग हो सके। तो इस तरीके से हम जो ब्लड कलेक्शन करते हैं और उसके बाद जब ट्यूब में ट्रांसफ़र करते हैं और प्रॉपर वॉल्यूम होता है सभी का, ठीक, वो तो ट्यूब में भी लिखा होता है और आपको जानकारी भी होना चाहिए। तो प्रैक्टिकल जब आप काम करेंगे तो आपको बेहतर और भी समझ में आता रहेगा, ठीक। तो ये एक बेसिक नॉलेज था जो आपको देना था। वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों में। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। आपको नोट्स वगैरह की रिक्वायरमेंट है MCQs कंपटीशन एग्जाम का, तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। ईमेल की आईडी हमें आपको डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, वहाँ से जा करके आप हमें मेल कर सकते हैं। Thank you so much.